तो दोस्तों, एक साफ़ सुथरे घर की पहचान उसकी किचन से होती है, एक साफ़ सुथरे इंसान की पहचान उसके जूते से होती है, एक साफ़ सुथरे ब्रोकर की पहचान उसकी ट्रेडिंग ऐप से होती है। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे Dhan App की, जो आती है मनीलिशियस सिक्योरिटीज़ के थ्रू, जो कि है पार्ट है रेज फाइनेंशियल सर्विसेज का। अलग अलग स्टॉक ब्रोकर की ट्रेडिंग ऐप्स के डेमोज एंड रिव्यूज़ हम a digital blogger पे करते रहते हैं, ताकि आपको कन्फ्यूजन ना रहे कि जो आप ट्रेडिंग ऐप का इस्तेमाल कर रहे हैं वो आपके लिए सही होने वाली है या नहीं। तो इस वीडियो में देखते हैं Dhan App का demonstration full across the features के साथ, कौन कौन से features हैं, नेविगेशन क्या है, यूज़र एक्सपीरियंस क्या है, एनालिसिस कैसे करेंगे, ये सब कुछ इस वीडियो में। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों let's jump right to the app. तो ऐप दोस्तों आपने लॉगिन किया, ये गेस्ट लॉगिन भी प्रोवाइड करती है और हमने गेस्ट लॉगिन ही यूज़ किया है just to understand how this application works. जैसे ही आप इसमें लॉगिन करेंगे आपके सामने होम स्क्रीन आ जाएगी। होम स्क्रीन पे आपको कुछ बातें बताई जाएंगी, अपना Demat account खोलिए, आपके पोर्टफोलियो की समरी दी जाएगी शुरू में ही, फिर बाद में बताया जाएगा कि किस तरह के इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग प्रोडक्ट्स में आप पैसे लगा सकते हैं। Then you move on to see के कौन सा मार्केट वॉच में कौन कौन सा पर्टिकुलर इंडेक्स क्या परफॉर्म कर रहा है, किस लेवल पे बैठा है, कितना मार्केट ऊपर गया है, कितना नीचे, मार्केट में गेनर्स एंड लूजर्स क्या हैं, अभी इस समय अगर गेनर्स एंड लूजर की बात करें 52 वीक हाई क्या है, all of those basic ideas आपको मिलते हैं स्क्रोल्स में। एक चीज़ जो डिफरेंट लगी सिर्फ इसी पॉइंट पे वो ये है कि जनरली जो ये डेटा होता है ना, इंडेक्स का, टॉप stocks का, मार्केट वॉच का, टॉप गेनर्स का, टॉप लूजर्स का, ये at the top, right at the top होता है। इन्होंने सबसे पहले आपके पोर्टफोलियो को आगे रखा है और कहा है कि आपका पोर्टफोलियो क्या कर रहा है। तो दैट्स वन मेजर डिफरेंस। तो मार्केट के हालचाल को जानने के लिए हालांकि आपको टॉप ऑफ द स्क्रीन एक रिबन मिल जाएगा, उसको देख सकते हैं आप। You can just tap on this, यहाँ पे आपको अलग अलग लेवल के इंडिसेस मिल जाएंगे और you can just scroll across, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप ये सब डेटा भी देख सकते हैं। Now let's click on something. Equities में मैं टैप करता हूँ। अभी मेरे को वॉच लिस्ट में अगर ऐड करना है तो आई क्लिक ऑन दिस. मेरे सामने कुछ stocks हैं, let's say I add Bharat Petroleum, ये आ गया यहाँ पे। I will just add it to watch list, first watch list या टेस्ट वॉच लिस्ट मैंने बना रखी थी, I add it to test watch list. अब खैर यहाँ पे आ ही गए हैं तो stock का थोड़ा डिटेल देख लेते हैं। तो अगर मेरे को स्क्रिप्ट की डिटेल देखनी है, Bharat Petroleum in this case I am looking at तीन सौ बयालीस रुपये मुझे दिखा, करंट मार्केट प्राइस है, एक रुपया बढ़ा है, एक रुपये पाँच पैसे, zero point three one percent. N S E का प्राइस है ये, BSE का मैं टैप करूँगा तो ये BSE का हो जाएगा। नीचे चार्ट ये देखिए आप, बेसिक लेवल का चार्ट है जो स्क्रीन पे विजिबल है। I can click on live, market जब लाइव होगी उस समय क्या है, मोस्ट लाइकली मार्केट डेप्थ दिख सकती है, प्राइस स्लाइडर दिखेगा, रियल टाइम ट्रेड्स दिख सकते हैं।
stock के टेक्निकल से with terms of pivot levels, resistance 1 2 3, support 1 2 3 levels दिख रहे हैं। मूविंग एवरेज 5 दिन का, 10 दिन का से लेके 100 दिन का मूविंग एवरेज आपको दिख रहा है। एक्सपोनेंशियल और सिंपल मूविंग एवरेज दोनों टेक्निकल इंडिकेटर्स, या तो आप एक ट्रेडिंग चार्ट में जाके कोई भी टेक्निकल इंडिकेटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके नंबर्स फिगर आउट कर सकते हैं, लेवल्स फिगर आउट कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है with in the script details, आपको टेक्निकल्स के अंदर जाके technical indicators for that script की वैल्यू यहाँ पे दिख जाएगी, साथ में उस वैल्यू का सिग्निफिकेंस क्या है वो भी बताया जा रहा है। मार्जिन्स कितने ले सकते हैं इस पर्टिकुलर स्क्रिप्ट के ऊपर, फंडामेंटल्स क्या कहते हैं, हालांकि फंडामेंटल्स में 5-6 रेशियोज दे रखे हैं। ये डेटा थोड़ा सा एग्जॉस्टिव हो सकता था, किसको long term investment करना है ना तो ज़्यादा डेटा देखना पसंद करता है, उसी के बेस पे उसको पैसा लगाना है, क्योंकि यहाँ पे वो stock का सिलेक्शन तो करने आया है और stock के सिलेक्शन के लिए लगते हैं रेशियोज, फाइनेंशियल्स, डेटा, पैसा। फाइनेंशियल्स यहाँ पे है, income statement, cash and flow, balance sheet, ये सब आपके सामने रहेगा। करंट रेवेन्यू एंड प्रॉफिट का ट्रेंड क्या है इस stock का, पिछले 4-5 साल में परफॉर्मेंस लेवल्स क्या रहे हैं, शेयर होल्डिंग पैटर्न आपको मिल जाएगा। दैट यू कैन सी कि प्रमोटर्स के पास कितना है, डोमेस्टिक एंड रिटेल इंस्टीट्यूशंस के पास, इन्वेस्टर्स के पास कितना पैसा, uh, कितने stocks है rather in terms of holding. अगर आपको सिप लगानी है, अगर आपको uh, इस पर्टिकुलर stock को अलर्ट के साथ सेट करना है या इस stock की न्यूज़ देखनी है, तो एक ही स्क्रिप्ट की डिटेल में हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल्स के साथ मैं काफ़ी डिटेल एग्जॉस्टिव एनालिसिस कर पाया for this particular script here. दो खामियां लगी, पहली फंडामेंटल्स में रेशियोज की कमी, दूसरा मुझे ऑनेस्टली अगर मैं वापस मार्केट टैब में जाऊंगा, यहाँ पे चार्ट दिखा मुझे कह रहे हैं कि आप अपना अकाउंट खोलिए पहले। आई एम होपिंग कि वो चार्ट अच्छा होगा देखने में। सिर्फ यहाँ से लगा सकता हूँ मार्केट डेप्थ, मेरे को अगर मार्केट आवर्स में एनालिसिस कर रहा होता मैं तो मार्केट डेप्थ यहाँ पे देखती, टोटल बाय एंड सेल्स कितने हैं, orders, at the same time markets आज को लेके ये stock का high, open, low, close price क्या रहा है, अपर सर्किट लोअर सर्किट क्या रहे हैं इसके, price movement indicator, this is something that tells you कि इसका पोटेंशियल क्या रहा है in terms of negative bearish and bullish, historical performance in terms of the stock price क्या है, इन्वेस्टमेंट रिटर्न, ये stock ने कितना रिटर्न दिया है इसके इन्वेस्टर्स को पिछले कुछ समय से। तो ये stock अभी लो पे चल रहा है। Bharat Petroleum as you can see पिछले 9 महीने का 27.58% in short term and long term में पिछले 5 साल का डेटा। तो as as of now it's not so great honestly speaking. एक इंटरेस्टिंग चीज़ देखी दोस्तों, अगर आप uh, किसी पर्टिकुलर स्क्रिप्ट के कॉन्ट्रैक्ट में चले जाते हैं, दैट्स से मैं 31 मार्च के इन्फोसिस के कॉन्ट्रैक्ट में गया, यहाँ पे you can see the integration of chart I Q and trading view. ध्यान से देखेंगे अगर तो चार्ट आई क्यू का मुझे यहाँ पे दिख जाएगा chart indicator, chart rather integration and trading view. अगर मैं अलग से देखिए, जल्दी क्या होता है ना कि लोग एनालिसिस करने के लिए अलग से ट्रेडिंग व्यू पे जाएंगे, अलग से चार्ट क्यू आई क्यू पे जाएंगे। इस केस में without leaving this application, Dhan layout देखिए इसको किया हुआ तो कस्टमाइज्ड लाइसेंस लिया हुआ है इन्होंने, Within this application, I don't have to go outside the application to the analysis, especially for intraday trading. This is pretty much quick, थोड़ा जल्दी डिसीजन लेना होता है। तो इस केस में एज यू कैन सी दोस्तों, ट्रेडिंग व्यू और चार्ट आईक्यू का इंटीग्रेशन Dhan App में मुझे डायरेक्टली मिला and that helps me out pretty much in making quick decisions. So call and put, I can do it both ways. That's a simple switch. Um, हाँ, ये ज़रूर है कि अगर मेरे को थोड़ा चार्ट इनका जो खुद का है अगर मुझे थोड़ा बेटर मिल जाता, things would have been much different. I assume कि अगर मैं इनके साथ अकाउंट खोल लेता हूँ तो शायद ये चार्ट का जो लेवल होगा वुड बी रिलेटिवली बेटर। इसमें भी आप विद इन कॉन्ट्रैक्ट्स मार्जिन देख सकते हैं कि कितना मिलेगा। ऑप्शन चेन लैडर आपको यहाँ पे मिलती है। This is pretty neat actually, काफ़ी एग्जॉस्टिव लगती है। Um, तीन कॉन्ट्रैक्ट्स हैं यहाँ पे, L T P, last trading price, open interest आपको दिखेगा, कॉल एंड पुट दोनों ऑब्वियसली है यहाँ पे। एंड देन आप looking at the open interest and जो भी आपका तरीका होता है, जो भी आपकी ऑप्शन स्ट्रेटजी होती है, उसके बेस पे you can take a pick and make a decision कि आपको बाइंग करना है, बुल, uh, सेल करना है, and which direction you want to go. So that's how we look at a scrip detail या contract detail within the Dhan app. Watch list हमने बात कर ली कि किस तरीके से watch list you can add, manage करने में you can add new watch list if you want. Then you can go back orders. अगर मैंने ऑर्डर लगाया होता तो टोटल ऑर्डर्स मेरे को यहाँ पे दिखते, पोजीशंस दिखती, बास्केट्स दिखती, सिप्स लगाए होते, pre delivery and there something called forever. Orders के अलावा दोस्तों मनी, अगर आप if you want put in money pay in pay outs के लिए you can add funds from here. आप अपना रियल टाइम मार्जिन यूटिलाइजेशन देख सकते हैं, ट्रांजैक्शन देख सकते हैं, रेफरेंस का कुछ प्लान है इनका, टोटल आई पी ओज अगर आपको अप्लाई करने हैं, ट्रेडिंग हिस्ट्री, कितने बैंक्स आपने ऐड करना है, डिविडेंड आपको अगर मिलना है। There is a something called a portfolio जो कि मेजर इनका फीचर है, सेंट्रलाइज्ड फीचर है, अपना लोगो इस पर दिया है इन्होंने। अपना वर्थ कितना नेटवर्थ, मतलब एज ऑफ नाउ जो भी आपने होल्डिंग्स लगा रखे हैं उसका नेटवर्थ क्या है, कितना stocks में, कितना ई टी एफ्स में, उसके अलावा funds for investment. So these are this is your money, fund for investment के trading account में वो पैसा कितना जा सकता है। ये stocks का बाइफर्केशन हो गया, ई टी एफ का, पोजीशन का, फंड्स का इन सेपरेट वे। अगर मैं यहाँ पे features में क्लिक करता हूँ तो price alert is another feature, setup price alert, script pick करना है and then you can see here middle में आइकन है सेट अलर्ट का और आप एक प्राइस पॉइंट के ऊपर इसका अलर्ट भी सेट कर सकते हैं। If I go back again दोस्तों, ट्रेड हिस्ट्री में I would obviously find the kind of stocks in the trading I have put in. Customer support reach out करना है मुझे अगर, तो यहाँ पे देर आर डिफरेंट वेज, इनका नॉलेज बेस है, इनका ईमेल आईडी है, चैटिंग आप कर सकते हैं, कम्युनिटी है, Twitter है और फ़ोन पे भी सपोर्ट अगर चाहिए आपको तो मिल सकती है। नौ से छः बजे तक ये सपोर्ट अवेलेबल है। अभी वीडियो मैं करीब सात बजे बना रहा हूँ, तो आई होप एंड अज्यूम के छः बजे अगर मैं करता तो शायद ये फ़ोन पिक आउट करते। चैट विद अस में अगर मैं जाऊँगा दोस्तों तो नौ से छः का टाइम है।
एक चीज़ और कर सकते थे, ये फ़ोन सपोर्ट पे मैं जब टैप करूँ ना तो ये फ़ोन नंबर टैप हो जाना चाहिए था और सीधा डायलर पे ले जाना चाहिए था। That would have been amazing. तो पता लगता कि एक्चुअल में चाहते हैं कि हम कॉल करें। जनरली ये कंपनीज इस तरह के features को नहीं देती ताकि कॉल्स कम आए। हर एक कॉल एक खर्चा होता है कंपनी के लिए और खर्चा करने के लिए कौन तैयार है इस समय। So that's what the customer support is. If I just click on trade here तो मेरे को ये वेबसाइट पे ले जाएगा, एग्जॉस्टिव लगता है। तो from that perspective they are doing pretty well in terms of making sure कि लोगों को अगर कोई दिक्कत आती है तो दे आर देयर। रेफरल कुछ है इनका ऑफर, एप्लीकेशन को uh, अगर रेट करना है, फीडबैक देना है, डेस्कटॉप वेब में अगर लॉगिन करना है, कलर मोड आप खुद चेंज कर सकते हैं अपने चॉइस के हिसाब से। If I want to do this, could be the colour. ये कलर और जो मेरी शर्ट का कलर है तो सेम है, तो इसलिए मैंने सोचा कि ये कलर लेके चलते हैं। Transfer your shares we have covered. So honestly और more or less this is how this application works. Script analysis, fundamental technical level पे ऑप्शन ट्रेडिंग अगर आपको करना है तो आपके सामने ऑप्शन चेन आ जाएगा। बेसिक लेवल का U I, watch list, alert setup कर सकते हैं, फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ऑर्डर प्लेसमेंट ऑब्वियसली कर सकते हैं, पोर्टफोलियो चेकआउट कर सकते हैं। All of that is available in this particular application. Broker नया है Moneylicious, haven't heard much yet, but at the same time it looks it has come prepared in terms of the kind of application we see. Comparative level पे अच्छा कंपटीशन दे सकती है, यूज़र एक्सपीरियंस भी स्मूथ है। इट्स वर्टिकल लेवल या हॉरिजॉन्टल्स का नेविगेशन है तो वहाँ पे भी दिक्कत नहीं है दोस्तों। लेट्स सी कि आगे चल के ये कौन तरह के features अपडेट करते हैं। अभी के लिए beginner टू intermediate लेवल का जो ट्रेडर है, और मैं इन्वेस्टर नहीं कहूँगा एक्चुअली, beginner और intermediate लेवल का ट्रेडर ऑप्शंस और इंट्राडे में जो करना चाहे उसके लिए एप्लीकेशन ठीक लगती है। long term investments के लिए अभी बहुत मेहनत करनी पड़ेगी in terms of the data points, in terms of the information that they need to display. थोड़ा बहुत वहाँ पे भी स्मूदन आउट करना पड़ेगा। नॉर्मली जैसे कि बैलेंस शीट कैश फ्लो को फेंक दिया जाता है, <laughs> मोर और लेस इन्होंने भी यही किया है। यहाँ पे ये चीज़ इंप्रूव की जा सकती थी। That's the point I am talking about. But nonetheless अगर आप Dhan App का इस्तेमाल करते हैं तो अपना एक्सपीरियंस बता सकते हैं। Dhan App और dhani app में डिफरेंस है, दोनों अलग अलग ब्रोकर हैं। Dhani app इंडिया बुल से आती हैं and Dhan app comes from Moneylicious जो कि रेज फाइनेंशियल सर्विसेज का पार्ट है। तो दोस्तों this is pretty much it in this video. We wanted to make sure that आप अंडरस्टैंड करें Dhan App को किस तरह से ये वर्क करती है, features क्या है, यूज़र एक्सपीरियंस क्या है, नेविगेशंस क्या है, एनालिसिस कैसे कर सकते हैं, ऑर्डर प्लेसमेंट्स में क्या है। All of that we try to cover. अगर आपके कुछ स्पेसिफिक इनपुट्स हैं तो बता दीजिएगा, we can open an account and do a detailed version as well कि ऑर्डर कौन से होते हैं, ऑर्डर प्लेसमेंट कैसे करना है, उसका एक अलग वीडियो भी बना सकते हैं। अभी के लिए धन वीडियो के इस रिव्यू में इतना ही। अगले वीडियो में जल्दी ही मिलेंगे। इसको देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।